जो आज लंदन में ईवीएम को लेकर हुआ, उसके बारे में हमें आ, कुछ आ, समझने की ज़रूरत है। पर्टिकुलरली जो EVM Hacking के प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर के जो दावे लंदन में किए गए हैं, किसी सैयद शुजा नाम के व्यक्ति ने जो अपने आप को एक cyber expert बताते हैं, उसमें मोटा मोटी हमें कुछ बातों को समझने की ज़रूरत है। मसलन ये कि जैसे ही कोई ये कहता है कि इंडियन ईवीएम क्या कोई ऐसी चीज़ है जिसे हैक नहीं किया जा सकता, बिल्कुल भी किसी भी मशीनरी को हैक किया जा सकता है, लेकिन इंडियन ईवीएम की जो हैकिंग है वो मास लेवल पे करके चुनाव के नतीजों को प्रभावित करने जैसी चीज़ें भारत में संभव नहीं है। उसका कारण क्या है? कारण ये है कि जो भारतीय ईवीएम है वो स्टैंड एलोन टेक्निक्स पे काम करता है। यानी भारत का जो ईवीएम है वो किसी हर ईवीएम अपने आप में एक फिजिकल डिवाइस है और वो एक इंडिपेंडेंट यूनिट की तरह काम करता है, यानी वो किसी नेटवर्क से कनेक्टेड नहीं है। तो बामुश्किल अगर छेड़छाड़ जैसी चीज़ होगी भी तो वो किसी एक ईवीएम को खोल करके अपने हाथों से उसकी छेड़छाड़ और उसका मैनिपुलेशन संभव नहीं है। ऐसा कहना और इस बात का दावा करना कि किसी लो वेव जैसी चीज़ों से ट्रांसमिट करके पूरे के पूरे लॉकर रूम में रखे हुए ईवीएम्स को एक साथ हैक करके मैनिपुलेट कर देना, ये बताता है कि जो व्यक्ति इस तरह के दावे कर रहा है और जो व्यक्ति इसको यकीन कर रहा है उसे उसे <clears throat> physics की बुनियादी समझ नहीं है, उसे वेव और ट्रांसमिशन के बारे में जानकारी नहीं है। और सबसे बड़ा दुर्भाग्य ये है कि आज इंडियन जर्नलिज्म में, मैं देख रहा था अभी कुछ फीड सर्च कर रहा था, हालांकि एक अच्छी बात ये रही कि सभी journalist across the party line, party line तो नहीं कहेंगे, जो अलग अलग धाराओं पे अलग अलग मसलों पे अलग अलग विचार रखने वाले लोग हैं, उन सभी ने एक मत में इस EVM Hacking की थ्योरी को खारिज किया है। लेकिन ये हैकिंग को लेकर के जो लंदन में ये आज हुआ, दरअसल उसके पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस बहुत ज़्यादा हैं। हाँ, इसके पहले इस पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस पे चर्चा करने के पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि दुनिया में शायद दो ऐसे मुल्क हैं, लाटोनिया और एस्टोनिया, जहाँ पे ईवीएम, जहाँ पे आप ऑनलाइन वोटिंग करते हैं। इसका ये मतलब हुआ कि वहाँ का ईवीएम एक सेंट्रलाइज्ड सर्वर से कनेक्टेड है, तो वहाँ पे अगर ईवीएम की हैकिंग होगी तो एक कोई हैकर अपने हैकिंग रूम से पूरे के पूरे इलेक्शन रिजल्ट्स को और वोटिंग के पैटर्न को चेंज कर सकता है। लेकिन भारत में चूंकि वो फिजिकल वोटिंग होती है, स्टैंड एलोन यूनिट है और वो किसी नेटवर्क से कनेक्टेड नहीं है वो डब्बा, इसलिए किसी एक डब्बे के साथ छेड़छाड़ हो सकता है, किसी एक डब्बे के साथ माल फंक्शन हो सकता है। बट ये कहना कि किसी ट्रांसमिशन के जरिए पूरे के पूरे ईवीएम को मैनिपुलेट कर देना निरे मूर्खता है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, ये ईवीएम के ऑपरेशन का एक टेक्निकल एनालिसिस है जो मुझे लगता है कि हम सभी जो लोग इंडस्ट्री में काम करते हैं, जो जर्नलिज्म में हैं, उन्हें इसकी बेसिक और बुनियादी समझ है। ऐसा नहीं है कि उन्हें इसकी जानकारी नहीं है। लेकिन ये जो सेंसेशनल हेडलाइन की जो खबरें होती हैं और उसका जो दौर है वो वो बहुत खतरनाक रिपरकशंस हैं उसके। जैसे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में congress के एक वरिष्ठ नेता की मौजूदगी थी जिनका नाम है Kapil Sibal. हालांकि congress, अभी मैं देख रहा था ट्विटर पे कुछ लोगों का ये कहना है कि congress ने अपने आप को उनकी मौजूदगी से अलग कर लिया है। बिल्कुल सही बात है, हो सकता है। लेकिन इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से आप देखेंगे कि हम एक लोकतांत्रिक देश बने रहे और जब हम अपने आस पड़ोस के मुल्कों पे नज़र डालते हैं, आ, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे मुल्कों को जो हम देखते हैं जिनकी यात्रा हमारे साथ शुरू हुई है, तो हमें एक मोटा मोटी फ़र्क नज़र आता है। वो ये है कि हमारे देश में लोकतंत्र जैसी जो संस्था है वो लगातार उत्तरोत्तर दिनों दिन मजबूत होती चली गई। बांग्लादेश में वो प्रक्रिया में है, प्रक्रिया में हमारा भी है, लेकिन हम उनसे थोड़े आगे हैं। पाकिस्तान में अभी तक लोकतंत्र पूरी तरह से आ भी पाया है इसके बारे में कहना भी मुश्किल है। तो भारत के इस प्रक्रिया, भारत का जो डेमोक्रेसी है, जो वाइब्रेंट और थ्राइविंग डेमोक्रेसी है, वो इसलिए सरवाइव कर रहा है, इसलिए थ्राइव कर रहा है क्योंकि हमारे पास इलेक्शन कमीशन जैसी बॉडी है और हमारे पास यूनिवर्सल फ्रेंचाइज है और मतदान की जो प्रक्रिया है वो इस लोकतंत्र को बचा के रखती है। सिब्बल की मौजूदगी में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ है वो इस पूरे लोकतंत्र को डिरेल करने की एक साजिश है और congress को बेशक इस मसले पे एक अपना पक्ष रखना चाहिए कि वो उस मौजूदगी को कैसे लेते हैं। ये कह के हर बार नहीं बचा जा सकता कि वो उनकी निजी मौजूदगी है, पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है। और साथ ही सभी दलों से, जैसे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप ये देखेंगे कि जितने भी सारे दावे किए गए वो इतने सेंसेशनल हैं कि ऐसा लगता है कि वो हेडलाइन दिया जा रहा है, गोपीनाथ मुंडे की हत्या हो गई क्योंकि उनको EVM Hacking के बारे में पता था, <clears throat> दो हज़ार चौदह के इलेक्शन रिग्ड थे। ये इंडियन डेमोक्रेसी को डिरेल करने की कोशिश थी। एक वेस्टर्न फोर्सेज उनके द्वारा एक रचा गया प्लॉट था जो फेल हुआ है। हमारे लिए इसमें सबक ये है कि हम ईवीएम को लेकर के जब, और पत्रकारिता के लिए एक सबसे बड़ी चुनौती क्या है आज के समय में कि हम जिस दौर में हैं, वो जो हेडलाइन जर्नलिज्म है, उसमें ये होता है कि हम धड़ाक से जो है वो आ, हर चीज़ को हेडलाइन चला देते हैं। अभी भी मैं देख रहा था कि कुछ चैनल्स और वो जो वेब है उस पर चल रहा है, लेकिन यहाँ पे इस खबर को सेंसर करने की ज़रूरत है। सेंसर इसलिए नहीं क्योंकि ये खबर डेट्रीमेंटल है, सेंसर इसलिए इस खबर को चलाया इसलिए नहीं जाना चाहिए कि हम उसको नहीं चलाना चाहते हैं क्योंकि हमें सूट नहीं करता है, बल्कि इसलिए चलाया नहीं जाना चाहिए क्योंकि ये खबर होने की जो एक मेरिट होती है, उस खबर में जो दावा किया जा रहा है वो किसी भी उस तरह के मेरिट को पूरा नहीं करता है। हैकिंग को लेकर के, वेब को लेकर के जो फिजिक्स का बेसिक सिद्धांत है, है ना, उसको वो मीट नहीं करता है। तो ये कॉमन सेंस है कि जब हम उसको जज करते हैं कि हाँ, क्या ये खबर होनी चाहिए, और वो वैसे क्लेम है जो भारत में एक बजिंग पॉइंट है, यूएस में चल रही है कि रसिया ने मैनिपुलेट करने की कोशिश की, लेकिन अमेरिकी और भारतीय लोकतंत्र में एक बुनियादी फ़र्क है। हमारा लोकतंत्र अनगिनत विविधताओं और अनगिनत एस्पिरेशंस का कंट्री है, और उन सभी एस्पिरेशंस को, उन सभी आकांक्षाओं को वोट जो है वो एक प्लेसिंग देता है, एक प्लेटफॉर्म देता है, और उसको क्वेश्चन करना मुझे लगता है कि इस देश को एनार्की की ओर धकेलने की कोशिश है। हालांकि ये एक, एक मैच्योर जो रिएक्शन रहा सोशल मीडिया पे मैंने देखा, जो हम अभी देख रहे थे, वो ये है कि सभी ने इसको वड़क्कम कह दिया है। तो ये एक मैनिपुलेटेड, चाइल्डिश, चाइल्डिश तो नहीं बोलेंगे, कॉन्स्पिरेसी थी, और ये मूर्खता है ईवीएम के बारे में, ईवीएम की हैकिंग को लेकर के इस तरह के बारे में। और मैं कहूँगा, मैं चाहूँगा कि आप भी why Indian EVM can't be hacked, one EVM बहुत आसानी से हो सकता है, लेकिन मास लेवल पे पूरे लॉकर रूम को किसी लो इंटेंसिटी वेव और ट्रांसमिशन के जरिए हैक कर देना, it is practically impossible. Impossible means impossible.